दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल विवेक राणा स्टॉक्स पर दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल को दबाना ना भूलना और साथ में आप हमें टेलीग्राम, ट्विटर और इंस्टा पर फॉलो कर सकते हो। सभी के लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों बात करूंगा आज आपके साथ शेयर और शेयर शेयर भी करूंगा टॉप थ्री Debt Free Stocks. जी हाँ दोस्तों, टॉप थ्री Debt Free Stocks, सिर्फ इन तीन स्टॉक्स में पैसा लगा दो अगर आप Long Term Investment करना चाहते हो और अगर लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो बिल्ड करना चाहते हो। ये जो भी स्टॉक मैं आपको दे रहा हूँ तीनों को तीनों स्टॉक बेस्ट फंडामेंटली शेयर है, ठीक है। फंडामेंटल मतलब कि भैया प्रॉफिट एंड लॉस के हिसाब से टॉप क्लास कंपनी है इंडिया की, राइट। तो भैया definitely in three Debt Free Stocks में आप इन्वेस्टमेंट करके भूल सकते हो। तो लेके चलता हूँ हमारे पहले स्टॉक की तरफ, क्या नाम है उसका, उसके वैल्यूएशन कैसे है, उसका चार्ट हमें क्या बोल रहा है, तो लेके चलता हूँ आपको भैया। तो दोस्तों हमारा जो बेस्ट फंडामेंटल स्टॉक है जिसका नाम है टी सी एस। जी हाँ दोस्तों, टाटा कंसल्टेंसी सर्विस लिमिटेड। जी हाँ, टाटा का लो है स्टॉक में। डेफिनेटली भैया इस स्टॉक को आप इन्वेस्टमेंट करके सक, करके होल्ड कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। ये स्टॉक ऑलरेडी आप मल्टीबैगर स्टॉक है। अगर बात करता हूँ मैक्स चार्ट की तो दोस्तों देख सकते हो लगातार स्टॉक एक हाई हाइस का पैटर्न बना रहा है। एक सौ बीस रुपये के आसपास ट्रेड करता था दो हज़ार चार के आसपास, और आज की डेट में तीन हज़ार रुपये प्लस स्टॉक का प्राइस चल रहा है। ये स्टॉक एक डेट फ्री स्टॉक है जो लगातार कंपनी प्रॉफिटेबल कंपनी है और फ्यूचर भी इसका ब्राइट है, ठीक है। अगर आप सोच रहे हो जो फंडामेंटली अच्छी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने की, तो भाई आप इसमें पैसा लगा के भूल सकते हो, राइट। तो अगर मैं बात करता हूँ स्टॉक के हाल साल के चार्ट की, सिक्स मंथ के चार्ट की, दोस्तों आप देख सकते हो सिक्स मंथ का चार्ट हमें कह रहा है स्टॉक एक कंटिन्यूसली कंसोलिडेट कंसोलिडेट कर रहा है और एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। तो डेफिनेटली भैया बहुत बढ़िया साइन है। अगर इतने हाइज में भी होने के बावजूद स्टॉक अगर कंसोलिडेट कर रहा है, एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, तो भैया लॉन्ग टर्म में स्टॉक कितना हाई जा सकता है आप इमेजिन नहीं कर सकते, राइट। अगर बात करते हैं इसका ब्रेकआउट की, दोस्तों देख सकते हो मैंने एक सेकेंड है, ये पाँच लाख का चार्ट खोला हुआ है। दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक ने स्टॉक ने दो हज़ार एक सौ रुपये के मतलब इक्कीस सौ रुपये के आसपास तीन सालों का ये मतलब आप बोल सकते हो बहुत बड़ा एक रेजिस्टेंस एरिया था, इक्कीस सौ रुपये इसको ब्रेक किया है, ठीक है। अगर फ्यूचर में कभी भी स्टॉक आपको इक्कीस सौ रुपये मिलता है, वैसे मुझे तो नहीं लगता कि मिलेगा, लेकिन क्या पता भैया मार्केट में कुछ भी हो सकता है। अगर इक्कीस सौ बाईस रुपये बाईस सौ रुपये के आसपास स्टॉक मिलता है तो आप स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना तगड़ी वाली, ठीक है। लेकिन आप अभी करंट मार्केट प्राइस में स्टॉक को बाय करके चल सकते हैं, कोई टेंशन नहीं अगर आप पाँच से दस साल का व्यू लेके चलते हो। कंपनी के बारे में थोड़ा आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हो आपको स्क्रीन में देखने को मिल सकता है, N S C B S E दोनों में लिस्टेड कंपनी है। और दोस्तों देख सकते हो ऑलमोस्ट ग्यारह लाख करोड़ से भी ऊपर का मार्केट कैप है। और अगर बात करते हैं कंपनी का बुक वैल्यू तो छोड़िए, वो तो उससे ऊपर जा चुका है, राइट। डिविडेंड भी कंपनी का आपको काफ़ी अच्छा दे रही है, वन परसेंट के आसपास, ठीक है भैया, बहुत बढ़िया स्टॉक है। अगर बात करते हैं company is almost debt free, ठीक है भैया, यही एक पॉइंट है जो आपको नोटिस करना चाहिए बड़े लार्ज कैप स्टॉक्स में। और कंपनी आपको लगातार एक अच्छा डिविडेंड दे रही है, तो भाई और क्या चाहिए आपको, डिविडेंड भी अच्छा मिल रहा है और आपको वो भी एक अच्छा मिल रहा है, राइट।
दोस्तों मैंने स्क्रीन में इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स खोल रखे आपको देखने को मिल सकता है। दिसंबर क्वार्टर की जो सेल्स थी बाई बयालीस हज़ार करोड़ के आसपास, जो प्रॉफिट दोस्तों आप देख सकते हो, जो प्रॉफिट है वो एट्टी सेवन हंड्रेड करोड़ का प्रॉफिट किया है कंपनी ने और प्रॉफिट लगातार बढ़ रहे हैं। तो भाई क्या चाहिए आपको, डेफिनेटली स्टॉक रडार में रखो भाई। अगर बात करते हैं कंपनी के किस किस में पैसा लगा, किस किस ने पैसा लगाया हुआ कंपनी में, दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में ऑलमोस्ट प्रमोटर होल्डिंग 72% के आसपास है, 15% के एफ I I का पैसा और 7% के आसपास आपका डी I I का पैसा लगा है, मात्र 4% के आसपास पब्लिक का पैसा लगा है। दोस्तों डेफिनेटली भाई इस स्टॉक को आप रडार में रखो और इन्वेस्टमेंट करो लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप करना चाहते हो तो। अब बढ़ते हैं हमारे दूसरे बेस्ट फंडामेंटल स्टॉक की तरफ जिसका नाम है, तो दोस्तों देख सकते हो हमारा जो दूसरा बेस्ट फंडामेंटल स्टॉक है जो Debt Free Stocks है, ये भी इसका नाम है एशियन पेंट। जी हाँ दोस्तों, डेफिनेटली आपके पास एक एशियन पेंट मतलब पेंट का स्टॉक होना चाहिए, राइट। दोस्तों ये भी अगर आप देखते हो स्टॉक का चार्ट तो ये भी एक मल्टीबैगर स्टॉक ऑलरेडी बना हुआ है, राइट। स्टॉक सिक्स मंथ के चार्ट में आप बोल सकते हो स्टॉक थोड़ा नीचे की तरफ आया था तेईस सौ रुपये के आसपास, और तेईस सौ रुपये के आसपास मैंने आपको कुछ स्टॉक को सजेस्ट किया था। अगर आप ढूंढ रहे हो भैया कि स्टॉक को आप इन्वेस्टमेंट करो लॉन्ग टर्म के लिए और एक पेंटिंग स्टॉक, तो भाई ये स्टॉक डेफिनेटली आपको होल्ड करना चाहिए, राइट। अगर बात करते हैं कंपनी के मार्जिन की, प्रॉफिट एंड लॉस, तो, तो मार्जिन कंपनी का काफ़ी बढ़िया है। और कंपनी की अगर बात करते हैं कि लास्ट क्वार्टर में कितना प्रॉफिट दिया है तो देख लेते हैं एक बार। आप स्क्रीन में देख सकते हो कंपनी का जो मार्केट कैप है दो दो लाख चालीस हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है और कंपनी आपको लगातार एक अच्छा खासा डिविडेंड भी दे रही है, ठीक है, वन परसेंट के आसपास का डिविडेंड है। और दोस्तों देख लेते हैं कंपनी में क्या बढ़िया, जैसे मैंने आपको बताया company is almost debt free. दोस्तों क्या चाहिए, कंपनी नामात्र कर्जा जो अभी के अभी दे सकती है, ठीक है। अब बात करते हैं कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस। अगर मैं पूरा एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा उसके ऊपर तो वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, इसलिए मैं आपको मेन मेन जो पॉइंट्स होते हैं वो आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ। दोस्तों सिक्सटी सेवन हंड्रेड के आसपास का कंपनी का प्रॉफिट है दिसंबर क्वार्टर में। अगर बात करते हैं कंपनी का नेट इनकम, दोस्तों देख सकते हो जो नेट इनकम है दिसंबर क्वार्टर में 1200 करोड़ का प्रॉफिट दिया है दिसंबर क्वार्टर में, काफ़ी बड़ा फिगर है दोस्तों। अगर बात करते हैं कि इस स्टॉक में किस किस ने इन्वेस्टमेंट कर रखी है तो आपको मैं लेके चलता हूँ उसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की तरफ। दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में ऑलमोस्ट 52% से ज़्यादा पैसा लगा है प्रमोटर्स का, मालिकों का, और एफआईआई की होल्डिंग 21% के आसपास है और आपका डीआईआई की होल्डिंग 7% के आसपास है। दोस्तों आप बोल सकते हो कि काफ़ी बड़ा पैसा स्टॉक में लगा है और मात्र 18% के आसपास आपके हमारे रिटेल और पब्लिक का पैसा लगा है। तो भाई डेफिनेटली स्टॉक का बढ़ा में रखिए, खोने के लिए कुछ भी नहीं है, Debt Free Stocks है। 1200 करोड़ का दिसंबर क्वार्टर में प्रॉफिट दिया है और इस स्टॉक के टारगेट काफ़ी बड़े बड़े दे रखे हैं ब्रोकरेज हाउसेज ने, ऑलमोस्ट पैंतीस सौ रुपये और छत्तीस सौ रुपये के टारगेट। तो भाई इस स्टॉक को भी आप रडार में रख सकते हो। अब बढ़ते हैं हमारे तीसरे best debt free penny stock जो फंडामेंटली काफ़ी साउंड कंपनी है, राइट। तो लेके चलता हूँ स्टॉक के नाम की तरफ।
तो दोस्तों देख सकते हो जो हमारा तीसरा स्टॉक है, जो बेस्ट फंडामेंटली स्टॉक मुझे लगता है, उसका नाम हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड है। एक कंज्यूमर गुड्स कंपनी है, डेफिनेटली आप इसके प्रोडक्ट्स रोज़ाना यूज़ करते होंगे अपने डेली रूटीन में, राइट। तो दोस्तों अगर मैक्स चार्ट की बात करता हूँ, ये भी एक मल्टी बैगर स्टॉक है। आपको जैसे पता है जो स्टॉक मैं आपको दे रहा हूँ लार्ज कैप कैटेगरी में फॉल होते हैं। सिक्स मंथ की चार्ट की मैं बात करता हूँ तो स्टॉक लगातार सपोर्ट लेके दो हज़ार इक्कीस सौ के आसपास का इसका सपोर्ट एरिया है, वहाँ सपोर्ट लेके ये स्टॉक ऊपर जाने का प्रयास कर रहा है। इसका रेजिस्टेंस एरिया है दो हज़ार पाँच सौ के आसपास। तो डेफिनेटली दो हज़ार पाँच सौ के आसपास के ऊपर जैसे ही ये स्टॉक क्लोज करता है, हमें एक बड़े टारगेट देखने को मिल सकते हैं। ये भी एक डेट फ्री कंपनी है, लगातार कंपनी प्रॉफिट दे रही है। मैं आपको एक बार अगर कंपनी का प्रॉफिट दिखा देता हूँ ताकि आपको संतुष्टि हो जाए कि आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो दोस्तों देख सकते हो स्क्रीन में आपको सब कुछ देखने को मिल सकता है कंपनी के बारे में। पाँच लाख करोड़ से भी ऊपर का मार्केट कैप है और कंपनी आपको एक अच्छा खासा डिविडेंड भी दे रही है एक परसेंट के आसपास, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों देख लेते हैं कंपनी में और क्या बढ़िया और क्या बेकार है। दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया company almost debt free company है, राइट। जैसे मैंने आपको पता है मेरा स्टॉक का टाइटल, मेरा जो टाइटल है जो चैनल का, मतलब इस वीडियो का, वो यही है कि डेट फ्री स्टॉक, ठीक है। और आपको कंपनी एक अच्छा खासा डिविडेंड भी दे रही है, कुछ लास्ट कुछ सालों से क्या हर हर साल ही देती है, ठीक है। और बात करते हैं कंपनी और क्या अच्छा है। दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में मैंने इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स खोल रखे हैं। कंपनी की जो सेल्स थी दिसंबर क्वार्टर में वो थोड़ी सी डाउन थी, डाउन तो नहीं बोलोगे, चार सौ करोड़ ही जंप थी, ज़्यादा बड़ा जंप नहीं था लेकिन ठीक ठाक थी। अगर बात करते हैं नेट इनकम की तो दोस्तों देख देख सकते हो जो नेट इनकम थी दिसंबर क्वार्टर में उन्नीस सौ करोड़ के आसपास की नेट इनकम थी, उससे पहले दो हज़ार करोड़ का प्रॉफिट था कंपनी का। दोस्तों कंपनी के प्रॉफिट शॉर्ट टर्म में ऊपर नीचे होते रहते हैं, लेकिन लॉन्ग रन में मुझे लगता है भाई ये जो कंज्यूमर गुड्स कंपनी है ये डेफिनेटली भैया लीड तो करती है अभी भी और फ्यूचर में भी लीड करेगी। तो भाई डेफिनेटली इस स्टॉक को भी आप में रख सकते हो। इसमें भी काफ़ी बड़े लोगों का पैसा लगा हुआ है। अगर मैं बात करता हूँ मालिकों की कितनी होल्डिंग है तो दोस्तों देख सकते हो ऑलमोस्ट सिक्सटी टू परसेंट के आसपास मालिकों का पैसा लगा है, बाकी फिफ्टीन परसेंट के आसपास आपका एफ I I और दस ग्यारह परसेंट के आसपास आपका डी I I का पैसा लगा है, मात्र बारह परसेंट के आसपास आपके पब्लिक का पैसा लगा हुआ है। तो भाई डेफिनेटली जो मैंने आपके साथ तीन Debt Free Stocks शेयर करे हैं, सिर्फ इन तीन शेयरों में पैसा लगा दो जो Best Fundamental Shares है मेरे हिसाब से, जो निफ्टी फिफ्टी कैटेगरी में फॉल करते हैं और जो लार्ज कैप कैटेगरी में भी आते हैं। तो भाई डेफिनेटली अगर आप ढूंढ रहे थे कि लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो के लिए कोई स्टॉक चूज़ करो तो इन तीन Debt Free Stocks में आप इन्वेस्टमेंट करके भूल सकते हो। लेकिन भाई इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप अपने खुद की रिसर्च और अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह ले लेना। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलना। मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and peace out.